देख रहे हैं चहान वीडियो और आज की वीडियो में हम आपके लिए बात करेंगे 25 मार्च 2023 की बड़ी अपडेट के बारे में जिसमें 36 कॉन्वोकेशन के उपर आपके लिए आज भी एक नया नोटिस जारी किया गया है साथ ही साथ असाइमेंट समिसन गाइडलाइन भी ज कि अब जब लास्टेट 20 मार्च 2023 खतम हो जाएगी उसके बाद करके सब रिजनल सेंटर अपनी अपनी तरफ से आपको इसकी जानकारी देंगे कि आपका कॉन्वोकेशन इस दिन होने वाला है और बाकी गाइडलाइन वगारा उन सब के बारे में भी आपको अच्छी जानक आया उसके बाद भोपाल रिजनल सेंटर की तरफ से नोटिस वी आया और उन्होंने एक फॉर्म वी दिया कि अभी भी कोई स्टुएंट है जिसने आभी तेक रेजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो वो ये काम कर सकता है फॉर्म को बरके समिट कर दे रिजनल सेंटर में और उ इन भी इस वरंडे दिसंबर दोहचार इक्की से फिर जून दोहजार बाईस में अपनी जो परिक्सा है उनको कंप्लीट किया था इक्जाम कंप्लीट किये थे वो इसके लिए एलिजिबल है उसके बाद जानकारी थी गई कि इगनु के जो मेन हैटकॉर्टर है महाँ पर ज जो आयोजित किया जाएगा एनकी कॉन्वोकेशन जो होगा इगनु में जो दहरादूर रीजिनल जेंटर है वहाँ पर धन सिंग रावत कैबिनेट मंतरी जो वो मुख्यातिती होंगे और आपका जो ये कॉन्वोकेशन होने वाला है वो साड़े दस बज़े से सुरू होग राजीव गांधी नवोदे विद्याले परीसर के MP हॉल में एक वेन्यू की जानकारी यहाँ पर आपके लिए दे दी गई है क्या दी गई है जो कि आप देख सकते हैं तीसरा पैरा जो है उसमें दहरादूर इस्थित दिक्सांत सम्हारों का आयोजन राजीव गांधी नव 1794 जब शिक्सारती यानकी इस्टुएंट हैं उनको डिग्रियां बाती जाएंगी इसमें एक जानकारी और दी गई है लास्टे पैरा में कि अभी तक सिर्फ 678 शिक्सारती हैं जिन्होंने अपनी फीज समिट करवाई है तो यहाँ पर जानकारी दी जा रहे है कि लगभग 25 सो से जाधा इस्टुएंट है जिनको डिग्री मिलने वाली है लेकिन तुरिफ 678 इस्टूएंट ऐसे हैं जिन्होंने अपना जो फीज है उसको समिट किया है तो इसलिए जरूरी है जितने भी से जिन्होने अभी तक आवेदर नहीं किया है जिन्होंने अपनी फी समिट के अंदर लगबख हर regional center अपनी अपनी तरफ से आपको जानकारी देगा कि कहां आप उनका regional center के अंदर convocation होने वाला है क्या-क्या details है वो सारी जानकारी आपको मिलेगी उसके बाद मदुराई regional center जो है उसकी तरफ से जून 2023 के exam के लिए assignment submission आपको कहां करना उसकी जानकारी दी गई है जो कि आप देख सकते कि study center के code के साथ आपको mode of assignment submission बताया गया है कि speed post के जरिए करना है in person करना या फिर किसी email id के जरिए करना है यह सारी जानकारी जो आपको दी गई है जिसको देख कर आप अगर मदुराई regional center के है तो अपने assignment जो है वो समिट कर सकते हैं इसके साथ दिल्ली का regional center टू सिमला regional center ने भी अपनी assignment submission की जो guidelines है वो already जारी कर दी है और आप जानते last day 31 मार्स 2023 है अगर आपका आपका जो regional center है वो कोई guideline जारी नहीं करता है कोई online link जारी नहीं करता है उसका मतलब यह है कि आपको जो assignment से अपने वो अपने study center जाकर आप submit करवा सकते हैं मैंने assignment submission slip भी आपको दिखाई थी उसको आप download कर लीजे मेरे telegram channel से जिसका link आपको description box से मिल जाएगा तो आज की वीडियो में इतना ही है